नमस्कार स्वागत है एक बाद फिर से हमारे चैनल पर आप सभी लोगों का आज हम फिर से हाजर है एक नए टापिक और नए विशे के साथ आज का हमारा टापिक बैकुन धाम मंदिर है जो की महाराष्ट में है और कूने से लगवग यह मंदिर 35 किलेमेटर के आसपास पड़ेगा आपको अगर यहां जाना है तो ट्रेंस से और बस से और प्राइबेट आसो आटो की सभी सुभधाएं मजूद है यह मंदिर संत दुकाराम से भी जुड़ा हुआ है कहा जाता है कि यहीं पर उन्होंने अंतिम सांस लिया था तो इसलिए यह अस्थान बैकुन्ट के नाम से पर सिद्ध हो गया और थिरी थिरी लोगों के मानता इधर बढ़ती गई महारास्ट में यहां पर बहुत जादा लोगों के मानता रहती है जो भी तुकाराम से लोग जुड़े हैं यहां पर चरूर एकवार आते हैं यह मंदिर कुछ दिखने में इस तरह है और अंदर इनक भ्राणी नदी के सटे ही बनाया गया है जो कि एक पवित्रा नदी भी महारास्टा की है और बताते हैं कि लोग यहां जो आते हैं अपने आपको पूणि समस्ते हैं और उनके अगर कोई पाप ओप किये हैं तो भी इस नदी में नहाने से धोल जाते हैं तो बहुत मानता है महाराष्ट्रा में इससे मंदिर की और इससे थोड़ी ही दूर पर तेहु मंदिर भी है जो दुकाराम की वहाँ भी एक मंदिर बनाया गया है तो दोनों मंदिर करीब आधे किलिमेटर के आसपास में बने हुए हैं तो आप जब भी दर जाए एक बार दर्शन जरूर करें तो सबसे पहले बात की जाए तो बैकुण्ठ की बात की जाए तो इंदू धर्म कानुसार कैलाइब पहरुआध पर महादेव ब्रह्मा लोग में सकरते हैं तो उसी तरह बैकुण्ठ मे बिश्ड भगवान निवास करते हैं और बिश्ड सागर कहा जाता है तो अगर बैकुंट का साब्दिक अर्थ की बात करें तो जहां पर कुंठा ना हो निकी निस्क्रिता, अकर्डमता, निरासा, हतासा, अल्लास्य और दरित्रता इनका कोई मतलब नौर है जहां पर उसे ही बैकुंट कहा जाता है इसका मतलब है हुआ कि बैकुंट धाम ऐसास थान है जहां पर कर्विता नहीं है, निस्क्रिता नहीं है कहते हैं कि मरने के बाद पूर्ण कर्म करने वाले स्वर्ग जाते हैं या बैकुंट को जाते हैं तो इस मंदिर में आप जाएंगे तो इस मंदिर के दिवालों पर संत्तुकाराम के पूरी जीवनी को चित्रण किया गया है और अलग-अलग दृस्यों के साथ उनकी स्टोरी, उनकी कहानी को दिखाया गया है, उनके जीवन के चरित्र को बताया गया है तो आपको जब भी मौका मिले एक बार जरूर इदर जाएं और बहुत धीवब सुन्दर धंक से बनाया गया है काफी लोग आते हैं इदर देखने के लिए और भीड हमेशा बनी राती है वची इस तरह आपको देखने को मिलेगा उसे मंदिर के एक तरफ दिवाल पर लंबी दूर मैसे बना कर रखा गया है संततुका राम महाराष्ट की छवी गुदर दिखाए जाती है तो थर बहुत दूर दूर से लोग आते हैं और यहां पर उस रद्धा के साथ आते हैं अब विडियों देखें लोग आहे हरेज की लोग आते हैं और बड़ी हिस्तरधा से लोग यहां पर आते हैं तो फिर मुझे आ च्यान दिचे तक तक के लिए नमस्कार फिर मिलेंगे हम एक नूए वीडियो नाय टापिक के साथ, बाई बाई बाई